स्कूल कॉलेज जैसे संस्थानों में हिजाब पर पाबंदी के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने आज सुनवाई की। इस दौरान कोर्ट ने कर्नाटक सरकार को नोटिस जारी किया है। याचिकाकर्ताओं की ओर से सुनवाई टालने के आग्रह पर सुप्रीम कोर्ट ने जमकर फटकार भी लगाई है। पूरा मामला हम आपको इस वीडियो में डिटेल से समझा रहे हैं। याचिकाकर्ताओं ने कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। पंद्रह मार्च को कर्नाटक हाई कोर्ट ने फैसला दिया था कि महिलाओं का हिजाब पहनना इस्लाम का अनिवार्य हिस्सा नहीं है और स्कूल कॉलेज में यूनिफॉर्म के पालन का राज्य वाला आदेश सही है। सुनवाई के दौरान कुछ याचिकाकर्ताओं की ओर से पेश वकील ने मामले की सुनवाई को टालने का आग्रह किया। जस्टिस हेमंत गुप्ता और जस्टिस सुधांशु धूलिया की बेंच ने कहा कि पहले याचिकाकर्ता जल्दी सुनवाई की मांग कर रहे थे और अब सुनवाई टालने की मांग की जा रही है। हम इस तरह की फोरम शॉपिंग का इजाजत नहीं दे सकते। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने याचिकाकर्ताओं के वकील को जमकर फटकार भी लगाई। वहीं सरकार की तरफ से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता अपनी दलील दे रहे थे। उन्होंने भी सुनवाई टालने के आग्रह पर सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि इससे पहले कम से कम छह बार सुनवाई टालने का आग्रह हो चुका है। इस पर याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि उस वक्त एग्जाम होने वाले थे, लिहाजा याचिकाकर्ता चाहते थे कि जल्द सुनवाई हो। सुनवाई के दौरान वकील ने यह भी कहा कि इस मामले में याचिकाकर्ता देश के अलग अलग हिस्सों से हैं, कुछ कर्नाटक से भी हैं। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सिर्फ ढाई घंटे में कर्नाटक से दिल्ली आ सकते हैं। बहरहाल तुषार मेहता ने कोर्ट से आग्रह किया कि इस मामले में नोटिस जारी कर दिया जाए ताकि मामले का जल्द निपटारा हो सके। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिया है। सोमवार यानी कि पाँच सितंबर को मामले की अगली सुनवाई की जाएगी।